लो जी finally Indian two wheeler market में हीरो ने मैवरिक 440 को official Indian two wheeler market में 23 जनवरी 2024 को लॉन्च कर दिया है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया है। आज की डेट में इस बाइक के price, features, power, looks, design, style सारे रिवील हो चुके हैं, जो कि आज की इस वीडियो के अंदर मैं सारी इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूं। तो आप इस वीडियो को विदाउट स्किप किए देखना। बाकी लुक्स, डिजाइन, स्टाइल आप ऑफिशियल वीडियो में और पिक्चर्स में देख पा रहे होगे। आज के इवेंट में इस बाइक को फाइनली हीरो ने official Indian two wheeler market में लॉन्च कर दिया है। सबसे पहले बाइक के प्राइस के बारे में बात कर लें तो दोस्तों इस प्राइस पॉइंट पर आपको इतनी ज़्यादा पावर और इतने सारे फीचर्स, साथ ही लुक्स, डिजाइन, स्टाइल आपको कोई कंपनी ऑफर नहीं करती है। हीरो ने इस बाइक को लॉन्च करके एक अलग ही प्लेटफॉर्म सेट कर दिया है, क्योंकि दोस्तों आपको 440 सीसी का इंजन देखने को मिलता है ओनली एक लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ रुपये के एक्स शोरूम प्राइस पर। समझ रहे हो ना, मतलब 2 लाख के एक्स शोरूम प्राइस पर इस बाइक को लॉन्च कर दिया हीरो ने, हीरो मैवरिक। बाकी फीचर्स के बारे में आपको बता दूं, प्राइस मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए हैं। सबसे पहले बात करते हैं पावर के बारे में। तो बाइक में आपको 400 सीसी का air cooled single cylinder engine दिया गया है, जिसमें आपको 27.37 एचपी की पावर देखने को मिलेगी, 38 न्यूटन मीटर का टॉर्क है। पावर के पॉइंट ऑफ व्यू से बाइक में टॉर्क ज़्यादा है, तो यहाँ पर आपको इनिशियल पिकअप लाइक आपको इनिशियल बूस्ट ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा। बाइक में आपको advance B S six phase two compliant engine दिया गया है। साथ ही बाइक में आपको 5 स्पीड गियरबॉक्स ट्रांसमिशन दिए गए हैं। 27.37 एचपी की पावर के साथ बाइक के अंदर आपको 8500 आरपीएम देखने को मिलेंगे। एंड इस बाइक में आपको 38 न्यूटन मीटर का टॉर्क दिया गया है विद 7000 आरपीएम के साथ। नो डाउट पावर के पॉइंट ऑफ व्यू से इस बाइक को इस प्राइस पॉइंट पर कोई भी बाइक कंपीट नहीं करेगी। वैसे तो ये इंस्पायर्ड है अपनी हीरो हार्ले डेविडसन X440 से, बट दोस्तों इसमें आपको प्राइस काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल देखने को मिलते हैं, साथ ही फीचर्स भी काफ़ी ज़्यादा ऑफर किए गए हैं। बाइक में आपको फुल्ली डिजिटल टाइप का एलईडी इंस्ट्रूमेंट कंसोल ऑफर किया गया है, जिसमें आपको बाइक से रिलेटेड सारे बेसिक रिमाइंडर फीचर देखने को मिल जाएंगे, like low fuel warning light, fuel gauge, clock, neutral indicator, odometer, trip meter, tachometer, speedometer, सारे बेसिक रिमाइंडर फीचर आपको बाइक से रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट कंसोल में शो हो जाएंगे। एंड इसमें आपको इलेक्ट्रिकल फीचर्स भी काफ़ी अच्छे दिए गए हैं और ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप ऑफर किया गया है। आपको फ्रंट में राउंड शेप में एलईडी हेडलाइट दी गई है, एज शेप आपको डीआरएल भी ऑफर की गई है, टेल लाइट आपको एलईडी देखने को मिलेगी फ्रंट में, और आपको रियर पार्ट में like turn signal light indicator भी आपको एलईडी ऑफर किए गए हैं राउंड शेप में। ये बाइक एक रेट्रो टाइप की कह सकते हैं, क्योंकि ये फुल्ली इंस्पायर्ड है हार्ले डेविडसन की X440 से, ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। बाकी दोस्तों इलेक्ट्रिकल फीचर्स काफ़ी अच्छे हैं। फाइनली बात करें ब्रेक एंड टायर के बारे में, फ्रंट और रियर दोनों में आपको डिस्क प्लेट देखने को मिलती है विद एबीएस लाइट एंड काफ़ी अच्छे सुपर वाइड चौड़े टायर आपको ऑफर किए गए हैं। फ्रंट का टायर 110/70 mm का है और रियर टायर आपको 150/60 mm का देखने को मिलेगा। दोनों ही टायर 17 इंच के अलॉय व्हील के साथ ट्यूबलेस टायर ऑफर किए गए हैं। बाइक में आपको single channel ABS like anti locking braking system offer किया गया है। जी हाँ, इसमें आपको एबीएस ऑफर किया गया है।
ये bike Indian two wheeler market में इजीली कम्पीट कर देगी रॉयल एनफील्ड की क्लासिक 350, यामा MT-15, Bajaj Dominar 250। अपने सेगमेंट की इजीली ये काफ़ी सारी पावरफुल बाइक को कम्पीट कर देगी। बाइक के फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक फोक सस्पेंशन देखने को मिलते हैं और रियर पार्ट में ट्विन शॉक ऑब्जर्वर। ये बाइक आपको डबल क्रैडल फ्रेम पर देखने को मिलेगी। पर्सनली इस बाइक के लुक्स, डिजाइन, स्टाइल काफ़ी ज़्यादा मेरे को पसंद आए हैं, तो आप इस बाइक को डेफिनेटली ग्रैब कर सकते हैं। हीरो ने काफ़ी अच्छी प्रीमियम कलर स्कीम भी ऑफर की गई इस बाइक में। लाइक स्टेप बाय स्टेप मैं आपको कलर्स बता दूं तो इसमें आपको रेड एंड साथ ही ग्रे एंड वाइट, ये कुछ आपको कलर स्कीम देखने को मिल जाएंगी, जो कि आप अपने नियरेस्ट हीरो के शोरूम को विजिट करके चेकआउट करोगे तो आपको सारी कलर स्कीम्स देखने को मिल जाएंगी। लुक्स, डिजाइन, स्टाइल काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। Side profile and rear profile भी काफ़ी ज़्यादा यूनिक है। बाकी बाइक की सीट आपको काफ़ी सिंगल देखने को मिलेगी, काफ़ी वाइड है, जो लाइक राइडिंग करते समय आपको काफ़ी कंफर्ट फील होने वाला है। बाकी दोस्तों ये एक रेट्रो क्रूजर टाइप की बाइक रहने वाली है, जिसमें आपको काफ़ी वाइड सिंगल पीस सीट दी गई है और हैंडल बार आपको अपसाइड देखने को मिलेगी। आपकी राइडिंग पोजीशन काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट रहने वाली है। हीरो मैवरिक से रिलेटेड कोई डाउट रह गया हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। दो लाख के एक्स शोरूम प्राइस पर हीरो ने आज की डेट में लाइक तेईस जनवरी 2024 को इस बाइक को रिवील कर दिया, लॉन्च कर दिया है। डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना। बाकी हम मिलते हैं आपसे अगली और एक ऐसी ही न्यू इंटरेस्टिंग और अपडेटेड वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.